हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Iti fighter YouTube channel में। इस वीडियो में हम जानेंगे एनसीएल की कट ऑफ कितनी जाएगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिए देखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर हम कट ऑफ लेकर आए जो काफ़ी हद तक सही आपको यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिल जाएगा इस वीडियो में, ठीक है। यहाँ पर हम बता दें फ्रेंड्स, ये आपको जानना ज़रूरी है कि कट ऑफ बनती कैसे, मतलब किस पर निर्भर करती है। कट ऑफ हमारी तीन बातों पर निर्भर करती है। नंबर एक हमारा कि पेपर कैसा है, पेपर का लेवल कैसा है। अगर पेपर हमारा हार्ड है तो कट कट ऑफ हमारी कम जाएगी, अगर सिंपल है तो कट ऑफ हाई जाती है। नंबर दो किस पर निर्भर करती है, नंबर दो हमारी वैकेंसी कितनी है। अगर वैकेंसी कम है तो फिर हमारी कट ऑफ हाई जाएगी, अगर ज़्यादा है तो हमारी वैकेंसी जो हमारी कट ऑफ है वो कम जाएगी, ठीक है। इसके बाद नंबर थ्री पे हमारा जो आता है, अगर हमारी छात्रों की उपस्थिति कितनी है, छात्रों की उपस्थिति मान लो कम है, किसी कारणवश काफ़ी सारे स्टूडेंट नहीं जा पाए एग्जाम देने, जैसे एक कारण आपका आपका था लास्ट में एग्जाम सेंटर चेंज हो गया तो, तो बहुत सारे स्टूडेंट ने क्या किया था, पहले से ही टिकट बुक करा लिया था, लेकिन चेंज जब कराने में दिक्कत हो गई तो ऐसे भी मैसेज आए कि कुछ स्टूडेंट इस वजह से एग्ज़ाम देने नहीं गए, ठीक है। ये तीन कारण हो गए जिनसे कट ऑफ यहाँ पर हम बताने वाले हैं। यहाँ पर हम बता दें फ्रेंड्स, जो वैकेंसी टोटल थी फिटर की, यहाँ पर हम कट ऑफ जो बात करने वाली हैं फिटर स्टूडेंट्स के लिए बात करने वाले हैं। फिटर स्टूडेंट्स के लिए वैकेंसी टोटल थी एक सौ उनचास, इसके अकॉर्डिंग कट ऑफ कितनी जाएगी यहाँ पर ये भी बत, हम आपको बता दें, जो फ्रेंड्स हम आपको कट ऑफ बताने जा रहे हैं इसमें एग्जाम्पल के तरफ से हम ये समझ लें, अगर 10 से 20 हमने मान लो रेशियो में हमने बताया 10 से 20 कट ऑफ हमने बताया, तो 10 से 20 का मतलब ये होगा हमारे कट ऑफ बताने का मतलब कि 10 जो होगा आप 10 नंबर ये होगा कि डीवी के लिए आपका नाम आ जाएगा और 20 ये होगा कि फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। समझ पा रहे हैं ना। अगर आपका मिनिमम जो हम बता रहे होंगे वो डीवी में आपका नाम वहाँ से आ जाएगा। अगर हम मैक्सिमम की बात करें, मैक्सिमम हमारा 20 है तो मैक्सिमम आपका यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन के लिए यहाँ पर नाम आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर बता दिया, जो भी नियम है वो सब कुछ हमने बता दिया। अब यहाँ पर हम कट ऑफ के बारे में चलते हैं, ठीक है। तो ये हमारी यहाँ पर यूआर के लिए कट ऑफ कितनी जाएगी, चौंसठ से चौहत्तर के बीच में जाएगी, ठीक है। चौंसठ से चौहत्तर के बीच में आपकी यूआर की कट ऑफ जाने वाली है फ्रेंड्स। यहाँ पर हम बता दें चौहत्तर यहाँ पे मैक्सिमम क्या रहेगा, फाइनल सिलेक्शन डीवी के लिए आपके यहाँ पे मिनिमम चौंसठ भी नंबर है तो आपके यहाँ पर चांसेस हैं कि आपको यहाँ पे डीवी के लिए बुलाया जा सकता है। तो जिन स्टूडेंट्स के भी चौंसठ से चौहत्तर के बीच में है, आप लोगों को डीवी के लिए नाम 99% आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पर हमने बात किया जनरल के बारे में। अब हम बात करेंगे यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के बारे में। ईडब्ल्यूएस की यहाँ पर कट ऑफ जाएगी चौंसठ से अड़सठ के बीच में जाएगी। चौंसठ से अड़सठ के बीच में जिन स्टूडेंट्स के यहाँ पर नंबर मार्क्स बन रहे हैं उन स्टूडेंट्स का यहाँ पर आपका डीवी के लिए नाम आ जाएगा। देखिए यहाँ पर हम बता दें जो 80% प्लस आपको बताते कि हमारे 80 सही हो रहे हैं या 85 सही हो रहे हैं या 85 प्लस बताते हैं, उनको ये बात समझना होगा कि वो अधिकतर ऐसे जो बताते हैं वो तो या तो एग्ज़ाम देने नहीं जाते हैं या फिर तुक्का लगा के मतलब उन तुक्का भी जो लगा देते हैं उसका भी वो नंबर जोड़ के बताते हैं। तो उन उस पर नहीं आना है कि कोई 85 सही बता रहा है, कोई 90 सही बता रहा है। यहाँ पे आपको ये भी समझना होगा कि जो मैथ के क्वेश्चन काफ़ी थे, टोटल 100 क्वेश्चन थे और 100 क्वेश्चन में आप ये समझ लीजिए मोटा मोटा 70 क्वेश्चन आपको टेक्निकल आना था। टेक्नि-, 70 क्वेश्चन टेक्निकल में भी आपके मैथ के क्वेश्चन थे। कितने क्वेश्चन थे? लगभग सत्रह को सत्रह क्वेश्चन आपके यहाँ पे मैथ के क्वेश्चन थे लगभग। और वैसे फिर मान लें मोटा मोटा कि थ्योरी के क्वेश्चन केवल कितने हमारे आए थे, थ्योरी के क्वेश्चन हमारे 50 आए थे, ठीक है। तो हमारे 50 नॉन टेक्निकल हो गए। तो यहाँ पर देख लीजिए नॉन टेक्निकल में हमारी मैथ काफ़ी आई थी, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कट ऑफ कम जाएगी और सीट ज़्यादा है इस वजह से कट ऑफ कम जाएगी। जो भी 85 प्लस कह रहे बिल्कुल नहीं इतनी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बात किया ई डब्ल्यू एस के बारे में 64 से 68। अब यहाँ पे ओ, ई डब्-, ओ बी सी के बारे में बात करते हैं। ओ बी सी की कट ऑफ यहाँ पर जाएगी, जो भी ओ बी सी कैटेगरी से हैं उनकी कट ऑफ यहाँ पर जाने वाली है 62 से 72 के बीच में, ठीक है। जो भी स्टूडेंट के बीच में आते हैं उनका यहाँ पर डीवी के लिए बुलाया जा सकता है। 99% यहाँ पे चांसेस हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं एस सी एस टी जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे कैटेगरी से, इन स्टूडेंट्स के यहाँ पर कट ऑफ जाने वाली है 58 से 66 के बीच में जानी जाएगी। 58 मिनिमम है यहाँ पर, हम बता दें 58 जो मिनिमम है यहाँ पर डीवी के लिए बुलाया जा सकता है एस सी एस टी, और 66 प्लस यहाँ पर आपका या फिर 60 प्लस यहाँ पर आपका सिलेक्शन फाइनल में हो सकता है। तो ये यहाँ पर हमने बात किया कट ऑफ के बारे में, ठीक है। तो ये जो हमने कट ऑफ बताए हैं तो बिल्कुल मिनिमम है और ना ही बिल्कुल हमने मैक्सिमम बताया, हमने दोनों को रेशियो लेकर बताया, ठीक है। तो वीडियो कैसा आपको लगा है, वीडियो पसंद आया तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये भी है कि इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। शेयर करने से क्या होगा फ्रेंड्स, आप लोगों को नीचे कमेंट भी करेंगे कि हाँ हमारे रियल में कितने नंबर सही हो रहे हैं, आंसर की चेक करने के बाद हमारे नंबर कितने सही हो रहे हैं वो आपको कमेंट करना है। और वीडियो को भी शेयर करना है, लोगों से भी बताना है कि अपने कमेंट इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना मार्क्स लिखे और सही लिखे, ठीक है। चलिए चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको बता दें, क्लासें आपकी कल से स्टार्ट हो रही हैं, ठीक है। इसका शेड्यूल हम आप आज आपको इवनिंग में बता देंगे, ठीक है। कल से आपकी क्लास स्टार्ट हो रही है थ्योरी की और साइंस की। इसका शेड्यूल आज शाम को आ जाएगा, इसका एक वीडियो आ जाएगा कि किस प्रकार से क्लासेस चलेंगे, ठीक है। उसके लिए भी रेडी रहिएगा, कल से क्लासेस स्टार्ट रहेंगी। Okay friends, bye bye, take.